अब जो मैं सेंटेंस बताऊंगा ना, मजाल है कि आप उन सबकी English बता दो। देखो, तुलसी मुरझाने लगी है, ये पालक तो सूख गई है, वो साइड की मांग निकालता है, मुझे भूख है भी और नहीं भी, वो पैर पटक पटक के ऊपर चला गया, क्यों बड़ाबड़ बर्तन बजा रहे हो किचन में, क्यों इतना गुस्सा आ रहा है, वो बीच की मांग निकालता है। बताओ बताओ, बता दोगे क्या कहेंगे इन सबको English में? ये कुछ ऐसे सेंटेंसेस हैं जो लॉन्ग नहीं है, लंबे नहीं है, छोटे छोटे हैं, छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन ये छोटी छोटी बातें हमें कंफ्यूज कर देती हैं। तो मैंने आपके लिए लिस्ट बनाई है ऐसी कुछ बातों की। मैं आपको बताऊंगा कि इन बातों को आप English में कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं। इस तरह की दो चार बातें और हैं, तो video को एंड तक ज़रूर देखना। बहुत मेहनत करके मैंने आपके लिए लिस्ट तैयार की है, बहुत काम की चीज़ें हैं। तो शुरू करते हैं। तुलसी मुरझाने लगी है। The basil is beginning to wilt. The basil is beginning to wilt. और the basil is starting to droop. The basil is starting to droop. तो आप इन वर्ब्स का यूज़ कर सकते हैं, विल्ट और ड्रूप। जैसे ये पालक तो सूख गई है। In English, this spinach has dried up. This spinach has dried up. This spinach has wilted. This spinach has wilted. वो बीच की मांग निकालता है। English में कहेंगे He wears his hair in a center parting. He wears his hair in a center parting. वो साइड की मांग निकालता है। He wears his hair in a side parting. He wears his hair in a side parting. हम इसको एज अ वर्ब यूज करते हैं पार्ट। जैसे हम कहेंगे मांग निकाल लो तो कहेंगे पार्ट योर हेयर। मुझे भूख है भी और नहीं भी। कहने का मतलब है कि थोड़ी सी भूख है, ज़्यादा भूख नहीं है। I am snacky. I am snacky. और you can say I am getting snacky. I am starting to get snacky. और you can say I am feeling a bit peckish. I am feeling a bit peckish. इन सब बातों को कहने का मतलब है कि मुझे भूख है भी और नहीं भी, मतलब थोड़ी भूख है। वो पैर पटक पटक के ऊपर चला गया। गुस्से में, गुस्से में पैर पटक पटक के चलता है ना आदमी, तो पैर पटक पटक के ऊपर चला गया। तो English में क्या कहेंगे? He stomped up the stairs. He stomped up the stairs. उसी तरह he stomped down the stairs. He stomped down the stairs. इस सब का जिम्मेदार मुझे मत ठहराओ। English में कहेंगे don't hold me accountable for all this. Don't hold me accountable for all this. Don't pin this on me. Don't pin this on me. This is a sweet little way of saying it.
इस घर को पहले शुद्ध कराना चाहिए। जैसे हम नए नए घर में रहने वाले हैं तो पहले इसको शुद्ध कराना चाहिए। English में कहिए this house should be sanctified first this house should be sanctified first किसी चीज़ को सैंक्टिफाई करने का मतलब उसको प्योरीफाई करना, उसको पवित्र करना, उसको शुद्ध करना। तो English में वर्ड यूज़ कीजिए सैंक्टिफाई। पहले अपने इरादों को शुद्ध करो। Sanctify your intentions first. Sanctify your intentions first. क्यों बड़ा बर्तन बजा रहे हो? कोई गुस्से में बर्तनों को ज़ोर ज़ोर से आवाज़ कर करके हैंडल करता है ना, जैसे किचन में गुस्सा किचन में उतारा जाता है। तो English में कहिए why are you banging the pots around? Why are you banging the pots around? क्यों बर्तनों को इधर उधर भिड़ा रहे हो? Why are you clanging the pots like that? Why are you clanging the pots like that? Why are you slamming the pots around? Why are you slamming the pots around? इन सब का मतलब यही बनता है क्यों बड़ा बड़ी इतनी तेज़ आवाज़ क्यों कर रहे हो बर्तन बजा बजा के। मतलब उनको आराम से हैंडल करो, ज़ोर ज़ोर से मत पटको, आराम से रखो। धूल झाड़ दोगे मेरे ऊपर से, मेरे ऊपर से धूल झाड़ दोगे, है ना। कितना छोटा सा sentence, but it could be confusing. तो English में कहिए would you dust me off? Would you dust me off? Could you brush the dust off me? Could you brush the dust off me? Would you flick off this dust from my jacket? जैसे मैंने जैकेट पहनी है, शर्ट पहनी है, from my jacket, from my shirt, would you flick off this dust? Finger से जब हम उसको मार के हटाते हैं तो it means we flick it. Would you flick off this dust from my jacket? आया ना मज़ा इस video को देख के? इसी तरह से मज़े लेने के लिए और अपनी English को इम्प्रूव करते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। बात करते हैं अगले video lesson में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care, bye.